वेल्कम तो अलिक्सम्प्रेस आएम रोहित आज हम मैथमेटिक्स में देखेंगे करल और फेक्कर फंक्शन और यह काफी इंपॉर्टेंट है से कोशन आते हैं गेट में तो देखते हैं अभी हम थियोरी देखेंगे इसके बाद हम देखेंगे इस रिलेटिट कुछ प्रॉब टौण्रफशन और रिल्कम सिसक्या होगा या तो हम इसको कल एक लिकंगी और टेक्रॉब्स आप एक से शो कर रिंगे ओके छलिये तो देखते हैं क्या होता है कल और यह होता है रिटन्मन में को में present ID के होगा second row में डेला डेल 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 य डेल डेल देल जेड होगा हर्यो गजो रो वो होगी फ1 फ2 एफ3 की इस से हम क्या निकाल लेंगे कल लोफ और इसको क्या लेकंद देल आइटा क्रॉस अब इस बिश्य लेकते हैं तो यह हमारा से क्यलकुलेट हो जाएगा अब हम देखते हैं irrotational vector क्या होता है और उसकी condition क्या होती है irrotational vector ठीक है इसमें क्या होता है क्या होती है function कैसा होगा irrotational होगा तो ये आपको याद रखना चाहिए और जो color होता है वो क्या angular velocity को show करता है angular velocity angular velocity को show करता है ठीक है तो याद रखियेंगे चलिए आगे देखते हैं ठीक है एक मैं note देना चाहता हूं इस note में क्या है एफ जो एक non-zero vector है तो हम अगर divergence of curl of f निकालेंगे वो क्या होगा जी रेव के एक्वल होता है तो यह कंडीशन आप याद रखी का बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है चलिए अब कल्स के कुछ कोशन देख लेते हैं कोशन दिखते हैं कोशन दिया हुआ है f equal to x square y square plus i plus 2x square yz j minus 3yz square k अब बोल रहा है कर रहा है कितने point पे 1 minus 1 और 1 पे del by del x, del by del y, del by del z होता है और नीचे क्या होता है f1, f1 क्या है यहां पे xy square है f2 क्या है यहां पे 2x square yz है और f3 क्या है minus 3yz square है क्या हो जाएगा formula i into ls को रखेंगे इन दोनों को solve करेंगे matrix में मैंने आपको बताया है क्या होगा इसका y के respect में क्या हो जाएगा 3 minus 3z square हो जाएगा फिर minus इसका इसके respect में z के respect में क्या हो जाएगा 2x square y हो जाएगा माइनस j अब इसका इसके respect में x के respect में क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा अब इसका इसके respect में क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा कुछ है नहीं क्योंकि चलिए प्लस के अब x के respect में इसका करेंगे क्या हो जाएगा 4x y z minus अब y के respect में हो जाएगा 2x y यह आगे हमारा अचलिए यह वैलू आगई अब इसमें पॉइंट पुट कर देंगे पॉइंट क्या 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 दिए हुए 1-1 और 1 ठीक है पुट करते हैं क्या हो जाएगा आई 1 3-3 फिर-1 पुट करना है तो प्लस 2 हो जाएगा प्लस 4 क्या है यहां पे 4 1-1 और 1-1 यह क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा ठीक है तो यहां से क्या आगया हमारा स्वाल करने पे यहां से माइनस ऑफ आई आगया यहां से क्या आया माइनस ऑफ टू के आगया यह क्या आगया हमारा अलसर ठीक है इस टाइप के कोशन आते हैं और कोशन देख लेते हैं प्रेंट्स सेकंड कोशन है पाइंडा कल एफ बोल रहा है और एफ क्या दिये हुआ है तो एक्स वाई आई माइनस एक्स स्क्वाइड जे और किस पॉइंट पे वन वन पॉइंट पे ठीक है फॉर्मुला तो पता ही है अब देखें आई का क्या है एफ बन क्या हो जाएगा यदि इन्टि इस तो क्या हो जाएगा है ईह पिर माइनस ऑल्रेदी माइनस माइनस प्लस काछे चरुए हो जाएगा माइनस यह करैंगे तो सक्षित पर पारहता दिका की में систем हो गया यह को है मेंगे कि Y के रिस्पेक्ट में 2 X 2 X आ जाएगा ओके इसके रिस्पेक्ट में करेंगे क्या गया 2 X आ गया ठीक है अब इसके सॉरी 2 Y आ जाएगा 2 X रहेगा फिर X के रिस्पेक्ट में करेंगे क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा क्या हो जाएगा 2 X Z हो गया चलिए 2 K क्या हो जाएगा यहां से यहां से आया 2 X Z I प्लस 2 X प्लस 2 X Z K वैल्लू पुट कर देते हैं 1 1 1 क्या हो जाएगा 2 Y प्लस 2 प्लस 2 4 4 K तो क्या गया 2 I प्लस 4 K यह क्या गया हमारा आंसर ठीक है इस टाइप के कोश्चन लग कापी आ जाते हैं एक्जाम में तो आपको याद रखना पड़ेगा ठीक है तो चलिए नेक्स्ट कोश्चन देख लेते हैं तो फ्रेंड सोरी यहां पे गलती होगी इसके बार चलिए माइनस 2 X हो जाएगा तो यहां भी क्या जाएगा माइनस 4 की आ जाएगा 2 I minus 4 की यह होगा चलिए नेक्ट कोश्चन देखते हैं चलिए यह कोश्चन देखते हैं काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है फुर रहा है फाइंड दा कॉंस्टेंट ABC सो देट वे और फॉंक्शन कैसा है इरिटेशनल है अब मैंने आपको बताया था इरिटेशनल की कंडिशन क्या होती है करल F क्या होता है जीरे के एककल होता है सबसे पहले हम करल F निकालेंगे इस फॉंक्शन का ओके तो क्या हो जाएगा I J K D by DL X D by DL Y D by DL Z अब क्या है 1 X plus 2 Y plus A Z F2 क्या है B X minus 3 Y minus Z और F3 क्या है 4 X plus C Y plus 2 Z OK point करते हैं I into this into this क्या हो जाएगा DL Y upon इसका करेंगे तो क्या आएगा यहां से यह function है Y के respect में क्या हो जाएगा C आजाएगा बस minus अब Z के respect में स्वाले का करेंगे क्या हो जाएगा minus 1 आएगा minus 1 minus 1 plus 1 हो जाएगा C plus 1 आगया ओके चलिए फिर next time minus J अब minus J वाला करेंगे क्या होगा X के respect में करना पड़ेगा क्या जाएगा यहां से 4 आजाएगा फिर minus Z के respect में A आजाएगा plus K अब K के respect में इस वाले function का X के respect में क्या आएगा यहां से B आजाएगा minus Y के respect में इस वाले function का क्या हो जाएगा 2 यहां गया और यह किसके equal चल रहा है जीरे के equal है तो यहां तो तो C C plus 1 0 के equal कर देंगे तो क्या जाएगा है यहां से C equal to minus 1 4 minus equal to zero कर देंगे तो क्या जाएगा एकल टू और बी माइनस 2 equal to zero कर देंगे तो भी क्या जाएगा है यहां से तो यहां से वैलू आ गई A, B, C और B की ओके चलिए इस टाइप के कोश्चन आते हैं काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है चलिए नेक्स कोश्चन देख लेते हैं जल्दी से और चलिए नेक्स कोश्चन है अब बोल रहा है फाइंड डेल्टा इन डॉट डेल क्रॉस एप ओके तो फाइंड करते हैं कैसे फाइंड करेंगे अब याद कीजें मैंने आपको एक नोड लिखवाया था उसमें इसकी वैलू डेरेक्ट क्या थी चीरो तो इस टाइप का और कोश्चन आता है और बोलता है के फाइंड कीजे तो उसका आंसर क्या होगा जीरो होगा ठीक है कैलकुलेट करने की बिल्कुल भी जरूवत नहीं है ओके तो फ्रेंड्स यह धा करल और वेक्टर फंक्शन ठीक है तो यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीस लाइक करें शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और और भी स्टडी मटेरियल के लिए मेरी वेबसाइड और एक्जाम प्लेस डॉट कॉम पर विजिट कीजी